हाज जी तो दोस्तों आप अपने मोबाइल और कंप्यूटर की सिक्रिंग के ओपर देख सकते हैं कि आज हमने जो है वो बैंक ओफ इंडिया की ओफिशिल वेबसाइट को ओपन किया हुआ है तो इसका मतलब यही है दोस्तों कि आज की जो हमारी वीडियो होगी वो बैंक ओफ इंडिया के ओपर ही पेस्ट होगी तो फ्रेंड्स अगर आपने हमारे पिछले एपिसोड देखे होगे तो हमने बताया था कि हो सकता है कि आने वाले समय में जो फिक्स डिपोजिट के रेट ओफ इंटरस्ट है मतलब के सेप्टेंबर में रिवाइज होने वाले रेट ओफ इंटरस्ट है उनमें रेट ओफ इ तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप फिर भी fixed deposit करवाना चाहते हैं तो rate of interest जो है वो revise होने के बाद कितने ज़्यादा कम हुए हैं और कम होने के बावजुद भी आपको fixed deposit के ओपर calculate करके बताएंगे कितना interest जो है वो आपको तैसीमा के हिसाब से मिलेग So friends, topic आपको पता चली चुका है तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज कर मारा वीडियो और जानते हैं क्या है सारा process और कितना rate of interest जो है वो कम हुआ है So let's start the video So friends, topic आपको पता चली चुका है तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं सीधा ही practical और जानते हैं क्या है सारा process So let's start practical देखिए दोस्तो मैंने क्या किया है मैंने browser में Google को open कर लिया है अब मैं क्या करूँगा Google में सर्च करूँगा BOI means bank of India कैसे ही मैं Google में BOI लिख के सर्च करूँगा तो देखिए दोस्तों क्या होगा bank of India की जो official website www.bankofindia.co.in वो आपको सामने दिखाई देने लग जाएगा तो आपको क्या करना है जेस्ट के वल उसे open कर लेंगे देखिए जैसे ही आप उस website को open करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का मैसेज जो है वो डिस्पले होके आएगा कि आपको free mails आ सकती है कि free COVID-19 testing जो है वो चल रही है और link के ओपर क्लिक कीजिए तो आपको उन phishing attack से बचना है तो मैं क्या करता हूँ सबसे पहले message को close कर देता हूँ जैसे ही आप message को close करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface जो है ना वो खुल के आ जाएगा अब आपको क्या करना है अब आपको website के नीचे आ जाना है देखिए जैसे ही आप website को नीचे तरेंगे तो आपको ना एक menu दिखाई देगा उस menu में आपको कुछ tabs दिखाई देंगे जैसे home loan, car loan, loan against property, education loan, personal loan और इसके इलावा last option है check deposit rate तो आपको term deposit rate वो चेक करने के लिए जो option है check deposit rate उस पे सबसे पहले click करना है देखिए दूसरों जैसे ही आप click करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface खुल के आएगा आपको क्या करना है नीचे लिखा रहा है ना no mode उस पे सबसे पहले click करना है जैसे ही आप click करेंगे तो आपके सामने एक और नया web page वो खुल के आ जाएगा तो देखिए थोड़ी सी processing चल रही है और processing के बाद क्या है एक नया web page वो हमारे सामने open होके आ चुका है तो देखिए दोस्तों सबसे पहले ही उपर ना message लिखा रहा है W E F मतलब जो rate of interest effect हुए है वो हुए है एक 9 2020 मतलब के 1 September 2020 को जो rate of interest है वो revise किये गए है तो revise होने के बाद क्या कोई थोड़ा बोता अंतर आया है जी हाँ दोस्तों अंतर तो आया है क्योंकि rate of interest वो कम किये गए है तो rate of interest कितने कम हुए है वो थोड़ा सा हम अब पहले देखते हैं अगर आप साथ से 14 दिन के लिए fix deposit करवाना चाहते हैं तो आपको जो rate of interest मिलेगा वो मिलेगा 3.25% के हिसाब से अगर आप 15 से 30 दिनों के लिए करवाना चाहते हैं तो आपको rate of interest उसमें भी 3.25% के हिसाब से ही मिलेगा अगर दोस्तो आपकी जो amount वो 2 करोड से लेके 10 करोड का क्या है यह amount काफी जैदा है उसमें जो rate of interest है उनमें भारी कमी की गई है वो काफी जैदा कम किये गए हैं अब हम बात करते हैं main fixed deposit मतलब के एक साल की fixed deposit के क्योंकि mostly जो लोक हैं वो एक साल की fixed deposit करवाना ही prefer करते हैं त दोस्तो देखिए दोस्तो one year and above but less than two year एक साल या एक साल से जैदा पर दो साल से नीचे की अगर आप इस तरह की fixed deposit करवाना चाहते हैं तो आपको जो rate of interest है वो मिलेगा 5.35% तो अगर आपकी amount जो है वो 2 करोड से 10 करोड के बीच है तो आपको rate of interest मिलेगा 3.5% बट मेंली जो लोग है उनकी जो FD है वो 2 करोड से नीचे ही होती है तो उस पे आपको fixed deposit का rate of interest मिलेगा 5.35% अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने बताया है कि ये कम हुए है अगर आपने हमारी पिछली वीडियो देखी होंगी bank of India की तो आप उसमें से compare कर सकते हैं लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा आइडिया बता देता हूं देखिए मैंने वो वीडियो open की हुई है और उस वी एक साल या एक साल से जैदा पर दो साल के नीचे की जो fix deposit है वो परवाना चाहते थी तो आपको उस समय rate of interest मिलता था 5.50% और जिनकी amount दो क्रोड से जैदा थी उनको मिलता था 4.25 तो उसी तरह से अगर आप 7-14 दिन या 15-30 दिन के लिए rate of interest देखें तो पहले आपको 3.50 मिल मिलता था 7-14 दिन के लिए और 15-30 दिन के लिए 3.50 ही मिलता था लेकिन दोस्तों अब क्या हो चुका है अब आप केबल को ध्यान से आपके सामने देखी सकते हैं कि अब जो है rate of interest थोड़े से कम किये गये हैं मतलब के 0.25% जो है वो कम किये गये हैं लेकिन दोस्तों जिनकी amount दो क्रोड से जैदा थी उनका जो rate of interest है वो काफी जैदा कम किया गया है वो है 0.75% बाकि दोस्तों टेबल आपके सामने ही है आप एक बर क्या है टेबल को आपकी तैसीमा के हिसाब से ध्यान से देख सकते हैं तो उमीद करता हूँ आपने टेबल देख लिया होगा अब मैं calculate करके बताता हूँ कि आपको अगर एक साल के लिए fix deposit करवाना है तो 5.35% के हिसाब से आपको कितना rate of interest मिलेगा देखे दोस्तों मैंने fix deposit का calculator open किया हुआ है मैं क्या करता हूँ सबसे पहले total investment को फिल करता हूँ total investment मान लीजिए मैं fix deposit करवाना चाहता हूँ एक लागए उसमें अभी जो rate of interest मिल रहा है वो कितना मिल रहा है वो मिल रहा है 5.35% ठीक है दोस्तों और करवाना कितना चाहते हैं आप एक साल के लिए तो आपको जो total investment थी आपकी वो थी एक लागए जो आपको total interest मिलेगा वो मिलेगा 5,458 रुपे तो आपकी जो maturity amount है वो आपकी सप्रीम के सामने आ चुकी है मतलब कि एक लाग 5,458 रुपे जो हैं वो आपको maturity amount मिलेंगे अगर आप bank of India में fix deposit करवाना चाहते हैं एक साल के लिए और आपका rate of interest है 5.35% ठीक है दोस्तों तो उमीद करता हूँ कि आपने सारा process जान लिया होगा कि किस तरह से rate of interest को चेक किया जाता है और हमारी वीडियो का मकसद भी जान लिया होगा कि हमने बताया था कि rate of interest कम होने वाले हैं और कम कितने हुए हैं bank of India की पर तो आज की इस वीडियो का मकसद यही अगर आपको यह वीडियो हमारा informatic लगा हो तो प्लीज यह इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और हमारे चैनल जीडी टेक को भी सबस्क्राइब करना ना भूले तो विज़ा लेते हैं आपसे इसी वादे के साथ कि जल्द हाजिर होंगे ऐसी ही नई informatic वीड बाइब बाइब